जय हिंद साथियों, आज का टॉपिक रहेगा OMR Sheet kaise bhare तेज़ी से। अब तेज़ी से भरने का मतलब ये है कि आपका एग्ज़ाम जो है दो घंटे एक समय मिलेगा, तो उसमें आपका एग्ज़ाम जो है सही से हो जाए, पूरा क्वेश्चन अटेम्प्ट हो जाए, कोई छूटे ना, तो कैसे इसको भरेंगे। और दूसरी चीज़, इसमें गलती ना हो जिससे जो है आपका एग्ज़ाम ख़राब हो सकता है। मान लीजिए रजिस्ट्रेशन नंबर, रोल नंबर गलत भर दिया आपने या गलत गोला कर दिया, तो उस वजह से कोई गलती ना हो और सारे क्वेश्चन जो है आप अटेम्प्ट कर ले जाएँ। तो इसको कैसे भरेंगे, भरते समय कौन सी सावधानियाँ रखनी है, ये सारी चीज़ हम जानेंगे। तो सबसे पहले तो हमको कैसे भरना है, ये देखिए correct method of shading. Correct method क्या है, इस तरीके से आपको पूरा गोला करना है। आप ब्लैक पेन लेके जाइएगा अपने साथ में, ब्लू भी ले जा सकते हैं, लेकिन मेरे हिसाब से आप ब्लैक लेके जाइए। अब मन करे तो आप ब्लैक और ब्लू दोनों पेन लेके जाइए साथ में, दोनों पेन लेके जाएंगे। और गोला आपको ऐसे करना है, जैसे यहाँ देखिए टिक नहीं करना है, ये गलत मेथड है। इस तरीके से नहीं करना है, इस तरीके से आधा नहीं गोला करना है, या ये सब तरीका, ये सारा तरीका जो है गलत है। किसी गोले में जो है डबल खाने में गोला नहीं करना है, आपको केवल एक खाना गोला करना है। एक जो बॉक्स बना हुआ है गोल गोल, उसी में पूरा कलर कर देना है। अब देखिए रजिस्ट्रेशन नंबर जैसे किस तरीके से भरा जाएगा ये जान लीजिए। रोल नंबर या रजिस्ट्रेशन नंबर जो भी रहेगा, ये देखिए यहाँ पे एक मैंने बनाया हुआ है, ऐसे बॉक्स बना रहेगा खाली खाली, इसमें लिखा हुआ है नंबर, ऐसे खाली रहेगा, उसमें आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर लिखेंगे, जैसे जीरो एट वन टू करके यहाँ लिखा हुआ, ये लिख दिया। अब जीरो जैसे यहाँ पे पहली लाइन आपकी जीरो की, दूसरी वन की, तीसरी टू की, फिर थ्री फोर फाइव सिक्स। अब जैसे यहाँ ऊपर जीरो आपने लिखा है तो जीरो वाला बॉक्स गोला कर देंगे, इस तरीके से इसको भरना है। फिर ऊपर एट लिखा है तो एट वाला बॉक्स आप गोला कर देंगे। इसी तरीके से ऊपर वन लिखा है, वन वाला बॉक्स गोला करेंगे। इस तरीके से आप रजिस्ट्रेशन नंबर, रोल नंबर वगैरह भर सकते हैं, सेंटर कोड और वो उसके लिए मैंने एक अलग से वीडियो बनाया है, आप देख सकते हैं। अब बात ये करेंगे कि कैसे आपको तेज़ी से भरना है। तो तेज़ी से भरने के लिए आपको हिंदी का, जैसे मान लीजिए पहले आपका खुला या हिंदी पहले आपके एग्ज़ाम में है, कंप्यूटर तो है नहीं, तो पेपर में मान लीजिए हिंदी पहले है, तो आप हिंदी के जो टोटल क्वेश्चन हैं, नंबर क्वेश्चन आप नंबर नंबर ऑफ क्वेश्चन सैंतीस क्वेश्चन है, तो इसमें से सैंतीस क्वेश्चन आप अटेम्प्ट कर लीजिए हिंदी का पूरा। इसके बाद में जितना अटेम्प्ट हो पाया है उससे आप केवल सही सही वाला अटेम्प्ट करिए, तुक्का मत लगाइए, सही सही वाला अटेम्प्ट कर लीजिए। और इसके बाद में जितना अटेम्प्ट कर लिए हैं पेपर में टिक लगाते रहिए, अटेम्प्ट करते रहिए। इसके बाद में पूरा हिंदी पोर्शन जब हो जाए उसके बाद में आप गोला बना लीजिए, पूरा हिंदी का गोला बना लीजिए। ऐसे जैसे चार ऑप्शन रहेगा, एक ऑप्शन उसमें से आप गोला बना लीजिए, पूरा हिंदी सेक्शन आप ख़त्म कर लीजिए। इसके बाद में रीजनिंग ख़त्म करिए, मैथ ख़त्म करिए, यानी जो सेक्शन आपको मिलता जाए वो ख़त्म करते जाइए, ठीक है। इसके बाद में जो बच रहा है समय आपके पास, उसमें आप वो क्वेश्चन अटेम्प्ट करिए जो आपको ज़्यादा परसेंटेज हो, नाइन्टी परसेंट जो लगे कर ले जाएंगे, और उसको अटेम्प्ट करिए, उसी टाइम गोला कर दीजिए। इस तरीके से अगर आप स्ट्रेटजी अपनाएंगे गोला भरने की तो काफ़ी कम समय में आप अधिक तेज़ी से कर पाएंगे और आपका कोई क्वेश्चन छूटेगा नहीं। जैसे आपने सारा अटेम्प्ट कर लेंगे, इसके बाद में तुक्का लगाना या कोई क्वेश्चन नहीं सॉल्व हो रहा है उसको सॉल्व करना, ये सारा काम जो है आप लास्ट में करेंगे, जब आपको जो आता है वो पूरा कर ले जाएंगे। और एक एक सेक्शन को आपको करना है, पहले हिंदी करना, फिर जीएस करना, फिर रीजनिंग करना, फिर मैथ करना, इस तरीके से। और सबसे पहले तो मेरी ये सलाह रहेगी कि हिंदी जीएस आप अटेम्प्ट कर लीजिए, क्योंकि हिंदी जीएस में ज़्यादा समय नहीं लगता है और ये छूटे ना लास्ट में पेपर वगैरह, क्योंकि वो लोग एकदम समय नहीं देंगे, तुरंत कॉपी ले लेंगे आपसे। तो ये स्ट्रेटजी आप अपना के चलेंगे तो अधिक से अधिक अटेम्प्ट कर पाएंगे। और जो है रजिस्ट्रेशन नंबर, रोल नंबर भरते वक्त काफ़ी सावधानी रखिए जिससे आपका गलत ना हो। तो ये तरीका आप अपनाइए और इस तरीके से आप गोला बनाइए। इसी के साथ ये वीडियो समाप्त करेंगे। अगर वीडियो अच्छा लगे तो इसको शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.